जय हिंद साथियों, तिरंगे में लिपटकर घर पहुंचते ही हिमाचल के जवान के पार्थिव देह से डेढ़ साल की बेटी को गोद में लिए पत्नी हुई बेसुध। हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले के जोगेंद्र नगर के दुल गांव निवासी भारतीय सेना के जवान नायक अमित कुमार अपेंडिक्स की बीमारी के कारण निर्धन हो गया था। अमित लेह लद्दाख में पंजाब 21 रेजिमेंट में नायक सूबेदार के पद पर सेवानिवृत्त थे। बीते तीन दिन पहले अमित की अचानक तबीयत खराब हो गई थी, जिससे सेना अधिकारियों द्वारा उपचार के लिए कमांडर अस्पताल चंडीगढ़ में भर्ती कराया गया था, जहां जवान का उपचार के दौरान निधन हो गया। अमित को अल्सर हो गया था, जिसका ऑपरेशन होना था, लेकिन ऑपरेशन से पहले ही जवान की मौत हो गई। रविवार सुबह आठ बजे जवान का पार्थिव देह तिरंगे में लिपटकर पैतृक गांव दूल पहुंचा, जहां पर तिरंगा यात्रा निकाली गई। घर के आंगन में पार्थिव पहुंचते ही गांव में चीख पुकार मच गई। अमित की पत्नी मनीषा और स्वजन होश खो बैठे। गांव में चीख पुकार के साथ साथ भारत माता के जयकारों के नारों से आसमान गुंजायमान हो गया। पति की मौत की खबर सुनते ही मनीषा बेसुध हो गई। उनकी डेढ़ साल की मासूम बेटी स्वीजल को नहीं पता था कि पापा अब इस दुनिया में नहीं रहे। अमित की माता गौरी और पिता जोगिंदर का रो रो कर बुरा हाल है। अपने लाडले को खोने का गहरा सदमा लगा है। दूल गांव स्थित हनुमान घाट में राष्ट्रीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया गया। सैकड़ों की तादाद में लोग अंतिम संस्कार में शामिल हुए। सेना के जवानों ने गार्ड ऑफ ऑनर देकर शहीद जवान को अंतिम विदाई दी। अमित के छोटे भाई मनीष कुमार ने चिता को मुखाग्नि दी। शहीद नायक अमित कुमार का आज राष्ट्रीय सम्मान के साथ उनके गांव में अंतिम संस्कार किया गया। वहीं शहर और गांव के आसपास के लोग भारी संख्या में शहीद जवान की अंतिम यात्रा में शामिल हुए। भारत माता के वीर सपूत शहीद जवान नायक अमित कुमार को उनकी सेवाओं के लिए सत नमन करता हूं। वहीं वीर परिवार के लिए गहरी संवेदना प्रकट करता हूं।